आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल मैथ फॉर्यकेडमी में आज हम आपके लिए यहाँ पर लेके आए हैं कि अभी हमने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि सबजी वालगा हिसाब कैसे करें उसमें हमने बताया था विदाउट कैलकुलेटर यानि कि आप किस तरीके से कोई भी हिसाब कर सकते हैं लेकिन अगर आप मैथ में अच्छे नहीं हैं तो आपको थोड़ी वहाँ पर प्रॉब्लम आ सकते हैं लेकिन आप इजीली मॉबाइल से किसी भी हिसाब को इजीली कर सकत हैं किस तरीके से कर सकते हैं तो वो हम आपको यहाँ पर बताने वाले हैं तो चलिए हमारे सामने यहाँ पहला सवाल था यह सवाल हम दुबारा अब हम यह सवाल मॉबाइल के थ्रू आपको यहाँ पर बताने वाले हैं जो हमने वहाँ पर भी आपको बताया है और यहाँ प इतना होगा तो यहां पर सिंपल चीज है कि किस तरीके से हम निकाल सकते हैं एक किलो का दिया हुआ है तो बहुत अच्छी बात है सिंपल छीज है है कि 1 kg का आपको डायक दिया हुआ है पंदरी रुपे तो आपको सवा 2 kg का निकालना है तो जाधा का निकालते हैं क्या करता है multiply करते हैं multiply करना है कितने से सवा 2 kg सवा 2 kg को किस तरीके से लिखा जाता है जैसे मैंने आपको पिछली वीडियो में भी आपको बताया है basic concepts वहाँ पर बताये हैं आपको तो यहाँ पर की सवा 2 को किस तरीके से लिखा जाएगा तो सवा 2 को लिखा जाएगा 2.250 2.250 लिखा जाएगा तो यह आपका 33 रुपे 75 पैसे तो जैसा कि यहाँ पर आंसर भी आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने निकाल के दिखा रखा है 33 रुपे 75 पैसे इस तरीके से आप इजीली मॉबाइल के माध्यम से इजीली निकाल सकते हैं तो यह पहला सवाल हमारा इस तरीके से टमाटर तेरे रुपे पाव हो तो साड़े 300 ग्राम टमाटर कितने के होंगे या फिर यानि कि एक जो टमाटर का भाव है वो 300 रुपे पाव है तो साड़े 300 ग्राम टमाटर का मॉल्य कितना होगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो इसको किस तरीके से आप करेंगे तो यहाँ पर जो तेरे मूल्य आपको दिया हुआ है तेरे जो दिया हुआ है इसको आपको डिवाइड करना पड़ेगा एक पाउ से एक पाउ कितना होता है धाई सो गिराम तो इसको सबसे पहले 500 g से आप डिवाइड करेंगे, तो आपके पास में 1 g का मूल्य आजाएगा, 1 g का मूल्य आगे आपके पास में 0.052 रुपे, अब आपको निकालना था 3.5-300 g का, तो 3.5-300 g का किस तरीके से निकालेंगे, तो आप क्या करेंगे, इसमें multiply कर देंगे 1.5-300 g, 1.5-300 g जैसे आपने multiply करा तो यह आगया आपका 18.2, यानि कि 18 रुपे, तो इस तरीके से आपका अंसर आगया, यनी कि आपको 18 रुपे पे करने होंगे तो इस तरीके से आप easily निकाल सकते हो तीसरे सवाल था हमारा 1 किलो पनीर का दाम 280 रुपे है तो 425 गिराम पनीर का दाम क्या होगा तो यहाँ पर हमारे लिए 1 किलो पनीर का दाम दिया हुआ है 280 रुपे अब आपको 425 गिराम का निकालना है तो simple चीज है यानि कि 1000 का आपको 1000 गिराम का 280 दिया हुआ है तो सबसे पहले आप 280 को डिवाइड करेंगे 1000 गिराम से 1000 गिराम से जैसे आपने डिवाइड किया तो आपका 1 गिराम का मुल्य आ गया 0.28 आपका आगया 1 किराम का मुल्य तो अब आपको 425 का निकालना है तो 425 के लिए आप क्या करना पड़ेगा 425 से मल्टिपलाई करना पड़े गा जैसे आपने मल्टिपलाई करा तो आपका आगया 119 गिराम तो इस तरीके से आप ऐजी लिए इनको निकाल सकते हो जैसे यहां पर आप देख भी सकते हैं 119 गिराम लिए कि लई एक किलो पनीर का मुल्य 280 रुपे दिया हुआ है यहां पर आपको एक किलो पनीर का मुल्य 280 रुपे दिया हुआ है तो अब आपको यहां पर निकालना है कि 100 रुपे में कितना गिराम सो रुपे में कितना गिराम आपका पनीर आएगा एक किलो जो है दो सो असी में आ रहा है यहनि कि दो सो असी रुपे में एक किलो आ रहा है तो सो रुपे में कितने गिराम आएगा तो इस तरीके के सवाल को निकालने के लिए किस तरीके से आपको trick लगानी है तो यहाँ पर आपको करना है 1 kilo का means है 1000 gram 1000 gram 280 रुपे का आ रहा था तो अप यहाँ पर आपको निकालना है gram निकालना है तो gram को उपर रखना है और rupees को नीचे रखना है तो rupees से gram को divide करना है तो आपके पास में एक रुपे में कितने ग्राम एक रुपे में कितने ग्राम आ रहा है वो आपकी आ जाएगी तो यहाँ पर जब एक हजार को आप डिवाइड कर रहे हैं 280 से तो यहाँ पर एक रुपे में 3.581 ग्राम आपका एक रुपे में आ रहा है तो अब आपका 100 रुपे में कितना आएगा तो 100 रुपे के लिए आप क्या करेंगे यहाँ पर 100 रुपे के लिए आप multiply करेंगे 100 रुपे के multiply करने के बाद में आपका आगया ये आगया आपका 357.148 तो इस तरीके से यानि कि 357.14 तो ये यानि कि आपका इतने ग्राम 357 ग्राम आपको क्या मिलेगा यानि कि 100 रोपे का पनीर आपको इतना मिलेगा तो मुझे उम्मीद है कि इस तरीके के सवाल आपको ये आप इजीली सॉल कर सकते हैं तो अगर आपको ये ट्रिक समझ में आई है अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें share करें, comment करें और अगर आप आपने अभी तक हमरा चैनल को subscribe नहीं किया तो आप हमारा चैनल को subscribe कीजिए और इसके साथ में bell icon को जरूर करें और आप अच्यों का इस वीडियो के देखने के लिए धन्यबाद अगर आपने दूसरी वीडियो नहीं देखे तो उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में आपको देविए